असलाम अलेकुम फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे मुंगफली कटली आये देखते हैं यह किस तरीके से बनता है सबसे पहले हम मुंगफली को भुन लेंगे मुंगफली मैंने पाव किलो ली हूँ और इसे धीमी आंच पे ही भुनना है मुंगफली भुनकर हो चुकी है यह देखिए इसका आसानी से छिलका निकर रहा है हमें ऐसे ही भुनना है अभी मैं गैस को बन कर दूँगी और इसे ठंडा होने दूँगी मूंग फली ठंडी होने के बाद मैंने इसके उपर के चिलके निकाल ली हूँ और इसको जार में डालके पीस लूँगी मूंग फली पीसकर हो चुकी है अब हम कडाई रखेंगे गैस पे इसमें मैं डालूँगी 200 गिराम शक्कर और एक कप दूद मैं मिल्क पाउडर का इस्तवाल नहीं कर रही हूँ इसके लिए मैं दूद डालूँगी और शक्कर घुलने तक के इसे पकाऊँगी शक्कर घुल चुकी है अभी मैं इसमें डालूँगी एक चमच गी और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी घी अच्छे से मिक्स करने के बाद में हम इसमें डालेंगे पीसीवी मुंफली और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताके इसमें गठे ना बने हमें ऐसे ही दीमी आज पर इसे पकाना है जब तक कि इसका पानी हल्का सा सुखने ही जाता हूँ और चमच से हिलाते ही रहना है इसका पानी अच्छे से सूख गया है अभी मैं इसको आधा प्लेट में निकाल लूँगी और आधा कडाई में ही रखूँगी आधा मैंने निकाल ली हूँ और आधे में मैं दालूँगी तीन चमच रूअबजा इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और इससे अच्छे से मिक्स कर लूँगी रूअबजा अच्छे से मिक्स हो चुका है अब मैं दोनों को ही ठंडा होने दूँगी मैंने एक प्लास्टिक ली हूँ इसके अपर मैं थोड़ी से गी डालूँगी और इसको अच्छे से मसल लूँगी यह हलका गरमी है हमें अच्छे से मसल के ले लेना है इसको मसल कर हो गया है अभी मैं इसके अपर रूबज ये अला वो भी रख दूँगी और उसे ऐसा शेप दूँगी थोड़ा सा अब इसको मैं हलके हाथ से बेल लूँगी और इसको थोड़ा सा ऐसे पलट के बेल लूँगी इसको मैंने बेल ली हूँ काजु कतली के साइस का ही बेल यूँ मैंने और इसके अपर अभी मैं लगाऊंगी सिल्वर पेपर अभी हम इसे कट कर लेंगे यह साइट से कट हो चुका है अब मैं प्लास्टिक को ऐसे घुमा लूँगी और फिर इसे ऐसे कट करूँगी यह देखिए हमारी कतली कट हो चुकी है अब मैं इसे प्लेट में रब दूँगी माशाला मूंग फली कटली बनकर तयार हो चुकी है वीडियो पसंद आये तो शेर कीजिए लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में जरूर बताना मूंग फली कटली कैसी बनी अल्ला हाफीज